Hello friends, welcome back to my channel. आज हम लोग बात करेंगे सिक्स मंथ बेबी की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के बारे में। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि सिक्स मंथ बेबी का जो वेट और उसकी हाइट कितनी होनी चाहिए। सिक्स मंथ में अगर आपका बेबी गर्ल है तो उसका जो वेट होता है वो 5.6 केजी से लेकर 7.5 केजी तक होता है और उसकी हाइट 65.7 सेंटीमीटर तक हो सकती है। वहीं अगर आपका बेबी बॉय है तो उसका वेट 6 पॉइंट के जी से लेकर 8.2 केजी तक होता है और उसकी हाइट 67.6 सेंटीमीटर तक हो सकती है। अब हम बात करेंगे सिक्स मंथ बेबी के माइलस्टोन के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे उसके मेंटल डेवलपमेंट के बारे में। सबसे फर्स्ट चीज़ जो इस टाइम पे आपको आपके बेबी में दिखाई देगी वो ये है कि अब आपका बेबी चीज़ या टॉयज आप जो भी चीज़ उसे दोगे उसके हाथ में वो उसे मुंह में ले जाना स्टार्ट कर देगा। सिक्स मंथ में बेबी क्या करता है कि कोई भी टॉय जिससे वो खेल रहा होता है अपने फिंगर्स सबको मुंह में डालना स्टार्ट कर देता है। तो इस टाइम पे हमें सबसे ज़्यादा जो सावधानी बरतनी होती है वो ये कि आपके बेबी के हमेशा हाथ साफ़ होने चाहिए, उसके हाथों में किसी भी तरह की कोई गंदगी नहीं होनी चाहिए। जो भी टॉयज वो ले रहा है वो एकदम क्लीन होना चाहिए, क्योंकि अगर वो गंदा होगा, साफ़ नहीं होगा तो इसके थ्रू जब बेबी मुंह में लेगा तो जर्म्स बच्चे के पेट में चले जाएंगे और बच्चे के बीमार होने के पूरे पूरे चांसेज होंगे। एंड उसके आसपास जो भी सामान है वो साफ़ सुथरे होने चाहिए, क्योंकि अब बच्चा कोई भी चीज़ को मुंह में डालना स्टार्ट कर देगा। सेकेंड चेंजेस जो आप अपने बेबी में नोटिस करोगे वो ये है कि अब बेबी आपकी वॉइस की भी कॉपी करना स्टार्ट कर देगा। जी हाँ, अब आप अपने बेबी से बात करोगे तो आप देखोगे कि आपका बेबी भी आपको रिप्लाई कर रहा है, आपकी वॉइस की कॉपी करने की कोशिश कर रहा है। थर्ड चेंजेस जो आप अपने बेबी में देखोगे वो ये है कि आप अपने बेबी को जो भी निक नेम या नेम देते हो तो वो उस सुनने के बाद में उस पर रिएक्ट करेगा। जब हम बेबी को लगातार सेम नेम से बुलाते जाते तो उसको आइडिया लग जाता है कि उसका नेम क्या है। जब आप वो सेम नेम उसके सामने बोलोगे तो आप देखोगे कि आपका बेबी उस नेम पे रिएक्ट कर रहा है। तो ये चेंजेस भी आपको आपके बेबी में इस टाइम पे दिखाई देंगे। नेक्स्ट चेंजेस जो आप अपने बेबी में देखोगे वो ये है कि अब आपका बेबी पहले से ज़्यादा चीज़ों को लेकर क्यूरियस होना स्टार्ट हो जाएगा। आप देखोगे कि अब बच्चे के सामने कुछ भी रखा हो तो उसे छूने की, पकड़ने की कोशिश करता है, साथ ही साथ रखी चीज़ें को वो देखना भी स्टार्ट कर देता है। नेक्स्ट चेंजेस जो आप अपने बेबी में देखोगे वो ये कि इस टाइम पे जो बच्चा होता है वो बहुत सारी आवाज़ें निकालना स्टार्ट कर देता है। इतना ही नहीं, बच्चा आईने में देखकर या खिलौने की आवाज़ सुनकर उनके साथ खेलते हुए वह अपनी भाषा में गाना गाने की कोशिश करता है, आवाज़ निकालने की कोशिश करता है। इवन अपनी ही वॉइस सुनकर भी बच्चे को बहुत खुशी फील होती है, वो हंसता है।
नेक्स्ट चेंजेस जो आप अपने बेबी में देखोगे वो ये है कि अब बच्चा चीज़ों को पकड़ने के साथ साथ लोगों को देना भी सीख जाता है। इस टाइम पे आप देखोगे कि आपके बच्चे के हाथ में कोई भी चीज़, टॉयज है तो आप उससे मांगोगे तो वो आपको भी देना स्टार्ट कर देगा पकड़ने के साथ साथ। अब हम बात करेंगे फिजिकल डेवलपमेंट यानी कि बच्चे के शारीरिक विकास के बारे में। तो इस टाइम पे आप देखोगे कि आपका बेबी कलर्स में डिफरेंस करना सीख जाता है। स्टार्टिंग में क्या होता है, बच्चा ओनली ब्लैक एंड वाइट को ही रिकॉग्नाइज करता है, पर धीरे धीरे वो और भी कलर्स को रिकॉग्नाइज करना स्टार्ट कर देता है। वो समझने लगता है कि कौन सा कलर है, डिफरेंस उसे आइडिया लगने लगता है इस टाइम पे। अगर उसके सामने कोई भी रंग बिरंगी किताबें, टॉयज हो तो लगातार वह उसे देखना पसंद करेगा। नेक्स्ट फिजिकल चेंजेज आप ये देखोगे कि अब आपके बेबी का आइज का और हैंड के बीच में जो कोऑर्डिनेशन होता है वो स्टार्ट हो जाता है बनाना, यानी कि अब जो आपका बेबी जो चीज़ देख रहा होता है उसको पकड़ने की भी वो कोशिश करेगा। अगर उसके सामने कोई टॉयज रखा हो तो वो ट्राई करेगा कि उस टॉयज को अपने हाथ से पकड़ सके। नेक्स्ट फिजिकल चेंजेस जो आपको अपने बेबी में दिखाई देंगी वो ये है कि अब आपका बेबी सभी उंगलियों को साथ में पकड़कर कोई भी चीज़ को पकड़ना स्टार्ट कर देगा। आप अब देखोगे कि अगर आप अपने बेबी को फार्मूला मिल्क या बोतल से फीड करते तो आप देखोगे कि अब बेबी बोतल को पकड़ना भी स्टार्ट कर देते हैं अपने फिंगर्स से। नेक्स्ट फिजिकल चेंजेस जो आपको आपके बेबी में दिखाई देंगी वो ये है कि अब आपका बेबी बिना सहारे के बैठना स्टार्ट कर देगा। यहाँ तक कि वो सिर को सीधा करना भी सीखने लगता है और जब पेट के बल लेटता है या किसी की गोद में जाता है तो सिर को सीधा रखने की कोशिश करने लगता है और गर्दन को इधर उधर घुमाकर आसपास की जो भी चीज़ें होती है उसको बच्चा देखना भी स्टार्ट कर देता है। फिफ्थ चेंजेस जो आपको आपके बेबी में दिखाई देंगी वो ये है कि सिक्स मंथ में बहुत सारे बच्चों की टीथिंग की जो प्रोसेस होती है वो स्टार्ट हो जाती है। इस टाइम पे बच्चों के दांत आने लग जाते हैं। अगर आपके बच्चे के दांत सिक्स मंथ तक भी नहीं आते तो डोंट वरी, नेक्स्ट मंथ में हो सकता है तब आ जाए। कुछ बच्चों में टीथिंग की जो प्रोसेस होती है वो सिक्स मंथ से पहले हो जाती है, कुछ बच्चों में सिक्स मंथ से बाद होती है। तो कम्प्लीटली बेबी पे ही डिपेंड करता है कि उसमें ये टीथिंग की प्रोसेस कब हो रही है। एंड सबसे इम्पोर्टेंट फिजिकल चेंजेस ये होता है कि अब आपका बेबी सॉलिड के लिए तैयार है, आप उसे सॉलिड देना स्टार्ट कर सकते हो। एंड मैंने अपने चैनल पर बेबी को सॉलिड में फर्स्ट फूड में क्या-क्या देना चाहिए उसकी एक वीडियो डाल रखी है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगी, तो आप वहां देख सकते हो कि बेबी को फर्स्ट फूड में आप उन्हें क्या-क्या खिला सकते हो।